राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा का निमंत्रण अस्वीकार करने के बाद Congress पार्टी के भीतर ही विरोध के सुर अब तेज हो गए हैं। अब मध्य प्रदेश के पूर्व सीएम और वरिष्ठ नेता दिग्विजय सिंह के भाई Laxman Singh ने इस मुद्दे को लेकर खुलकर बयान दिया। Congress के पूर्व विधायक ने न्योता अस्वीकार करने पर Congress पार्टी को खरी खरी सुनाई। Laxman Singh ने कहा कि तत्कालीन प्रधानमंत्री राजीव गांधी ने राम मंदिर का ताला खुलवाया था। उस वक्त वीर बहादुर सिंह यूपी के सीएम थे। तत्कालीन सीएम ने राम मंदिर न्यास को भव्य राम मंदिर के निर्माण के लिए 46 एकड़ जमीन देने का वादा भी किया था, लेकिन तभी सीएम हट गए और राजीव गांधी की हत्या के बाद ये मामला ठंडा पड़ गया। पूरे देश के साधु संतों, करोड़ों राम भक्तों ने ये लड़ाई लड़ी है। साथ ही Laxman Singh ने यह भी कहा कि निमंत्रण अस्वीकार किए जाने का असर Congress पार्टी को लोकसभा चुनाव में देखने को मिलेगा। उन्होंने आगे खुलकर कहा कि निमंत्रण को अस्वीकार करने का मतलब लोकसभा चुनाव में Congress पार्टी की करारी हार है, क्योंकि राजीव गांधी ने राम मंदिर का ताला खुलवाया था, लेकिन आज जो आला कमान बैठे हैं वो अजीबोगरीब फैसले ले रहे हैं, जिसका खामियाजा पार्टी को उठाना पड़ेगा। बता दें कि इससे पहले Congress नेता Acharya Pramod कृष्णम और Arjun Modhwadia भी फैसले पर नाराजगी जता चुके हैं। और अगर राजनीतिक विशेषज्ञों की भी माने तो Congress पार्टी राम मंदिर का निमंत्रण अस्वीकार कर सीधे मुस्लिम तुष्टिकरण की राजनीति कर रही है और Congress के इस फैसले से हिंदू वर्ग खासा नाराज है। बहरहाल देखने वाली बात होगी कि अब Congress की ओर से इन तमाम मामले पर क्या कुछ प्रतिक्रिया आती है। बने रहिए Mobile News 24 पर देश और दुनिया की अन्य खबरों से अपडेट रहने के लिए। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।